बाइक को किसी को पसंद है और इसका बाइक का जो लुक है वो देखो ना, कितना अच्छा लुक है, कितना अच्छा फीचर्स है। मतलब वन ट्वेंटी फाइव सीसी में इस बजट में जो बाइक दिया है उसके बारे में देखो, स्टार्ट नहीं दिया गया है तो ये अच्छा ही किया गया है। तो अगर किसी का ज़रूरत है kick स्टार्ट का तो उसको तो प्रॉब्लम होगा, kick स्टार्ट वाला बाइक ले लीजिए। So hello and welcome to a new blog and in this blog मैं कहने वाला हूँ कि raider one twenty five के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डाउट्स है बहुत लोगों को, क्यों है कैसा है वो तो सब कुछ है, लेकिन एक जो बड़ा पॉइंट है इस raider one twenty five के ऊपर, मतलब वन ट्वेंटी फाइव सीसी में ऐसा कभी नहीं हुआ है, तो ये पहली बार है कि पहला नहीं ये दूसरी बार है, क्योंकि दूसरा मैं बाद में बता रहा हूँ क्यों दूसरी बार है। तो ये जो raider one twenty five है मेरा बाइक है, तो यहाँ पर जो खड़ा हुआ है इस पर kick स्टार्ट नहीं मिलता है। तो ये kick स्टार्ट नहीं मिलने से बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है और बहुत सारे लोगों का ये कहना रहता है कि kick स्टार्ट इस पर क्यों नहीं दिया है, और kick स्टार्ट अगर नहीं दिया है तो बाइक को हम यूज़ कैसे करेंगे, ये प्रॉब्लम हुआ कि नहीं, स्टार्ट करने में कैसा रहेगा, कब कैसा, मतलब मतलब ये हम लोग को कितना परेशानी फेस करना पड़ सकता है इस kick स्टार्ट नहीं देने की वजह से। तो उसके बारे में सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिए। और ये ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, ये एक ही पॉइंट पे होगा कि इस पर kick स्टार्ट नहीं है तो मतलब क्यों कंपनी ने इस पर kick स्टार्ट नहीं दिया है और इस पर मतलब कैसे हम इसको टैकल कर सकते हैं kick स्टार्ट नहीं है तो, तो ये सब कुछ पता चल जाएगा। तो इस वीडियो को देखिए पहले। तो अभी अगर बात करें कि इस बाइक पे kick स्टार्ट क्यों नहीं दिया है कंपनी ने, तो ये पहली बार नहीं है। इसके पहले वन ट्वेंटी फाइव सीसी में एक बाइक है जो ज़बरदस्त बाइक था वन ट्वेंटी फाइव सीसी में, उस पर भी kick स्टार्ट नहीं मिलता था, जो है के टी एम का ड्यूक वन ट्वेंटी फाइव। तो अभी टी वी एस कंपनी ने क्यों नहीं दिया, आगे पहले बात करते हैं क्यों kick स्टार्ट हटाया जा रहा है। तो पहली बात जो है, जो फास्ट पॉइंट है कंपनी की तरफ से, वो है कॉस्ट कटिंग। क्योंकि एक kick स्टार्ट नहीं देने से कंपनी को थोड़ा सा प्रॉफिट होता है, तो वहाँ पे थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग करने के लिए ही कंपनी ने तो kick स्टार्ट नहीं दे रहा है। तो दूसरा जो पॉइंट है वो है, देखिए ये एक स्पोर्ट्स बाइक है, मतलब स्पोर्ट्स बाइक की तरह दिखता है वन ट्वेंटी फाइव सीसी में। तो अभी अगर ऐसे कम्यूटर की बात करें वन ट्वेंटी फाइव सीसी में, उनमें kick स्टार्ट इसीलिए मिलता है क्योंकि उस पर अगर kick स्टार्ट दोगे तो वो मतलब वहाँ पे जांचता है। लेकिन अगर इस स्पोर्ट बाइक में आप ही मान लीजिए यहाँ पे इतना अच्छा लुक है, यहाँ पे अगर एक kick स्टार्ट रहेगा तो इसका लुक के मतलब लुक में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। तो ये मुझे पर्सनली फील हुआ है। अगर इसी ऐसे इस एक स्पोर्ट बाइक में एक एग्रेसिव सिटिंग पोस्चर में अगर आपको एक kick स्टार्ट यहाँ पे दिया जाएगा तो उससे आपको kick स्टार्ट करने में भी दिक्कत होगा और इस पर लुक में भी थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ होगा। तो अभी बात करते हैं कि कंपनी ने इस पर kick स्टार्ट तो नहीं दिया है, तो इस पर जो सेल्फ स्टार्ट है ये इतना मतलब रिलायबल है या फिर इस पर जो सेंसर्स दिया गया है वो रिलायबल है, मतलब किसी भी सिचुएशन पर ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे स्टार्ट करने से आपका बाइक स्टार्ट नहीं होगा बहुत देर से। तो इसका मैं बात करूँ तो मैंने इस बाइक को अभी तक पाँच सौ छह सौ किलोमीटर चला चुका हूँ और मुझे जितना पता है टी वी एस की कंपनी के मतलब अगर ये कोई चीज़ बनाता है तो अच्छे से ही बनाता है, लेकिन अगर नहीं बनाता नहीं बनाता है। अभी इसी सिचुएशन पे ये कंपनी राज कर रहा है, तो मैं कहूँगा कि अभी तक मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है स्टार्ट को लेके। मैं एक बार ये सिंगल टैप करने से ही बाइक स्टार्ट हो जाता है या फिर ऐसे जो इंटेलिको फीचर है वहाँ पे अगर ऑफ होता है तो हैंडल घुमाने से स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो सेंसर है वो बहुत ही अच्छे से काम होता है। ऐसा मेरे साथ अभी तक नहीं हुआ कि मैं सेल्फ स्टार्ट को टच किया हुआ और ये स्टार्ट नहीं हुआ, ऐसा अभी तक नहीं हुआ मेरे साथ। तो अभी बात करते हैं कि किक स्टार्ट नहीं दिया है तो इसको ख़रीदना चाहिए कि नहीं। देखिए मैं कहना चाहूँगा अगर किसी को ये बाइक लेना है तो ले सकते हो बाइक को देख के, किक स्टार्ट को देख के नहीं, क्योंकि कंपनी ने अगर किक स्टार्ट नहीं दिया है तो उसको पता है क्योंकि बाइक को स्टार्ट करना है, तो बाइक अगर स्टार्ट नहीं होगा तो यूज़र्स को प्रॉब्लम होगा। तो ऐसे ही बाइक को बनाया गया है जो जहाँ पे किक स्टार्ट नहीं देने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अभी अगर आप लोगों का कहना है, आप लोगों में किसी का कहना है कि नहीं इस पर किक स्टार्ट नहीं है तो मुझे नहीं लेना है, बाइक पसंद नहीं है, तो नहीं लीजिए, क्योंकि कंपनी ने ऐसा तो नहीं बताया कि इसको लेना ही है। तो अगर आपको किक स्टार्ट चाहिए, आपको अगर लगता है कि बैटरी ख़त्म होने के बाद आपको नया बैटरी नहीं लगवाना है, आपको इसको किक स्टार्ट से ही चलाना है, तो आप सिर्फ किक स्टार्ट पे ही जाइए। तो वहाँ पे आप लोगों को एस पी मिल जाएगा या फिर साइन मिल जाएगा, और भी बहुत सारा बाइक है आप ले सकते हो, हीरो के, होंडा के, और ऐसे भी टी वी एस का भी है तो वहाँ पे भी जा सकते हो, ठीक है। स्टार सिटी है, स्टार सिटी प्लस है, वहाँ पे जा सकते हो। तो आपको किक स्टार्ट मिल जाएगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आपको अगर किक स्टार्ट एक मैंडेटरी लगता है तो आप ऐसा कीजिए, तो आप एक किक स्टार्ट है ऐसे बाइक में ही जाइए, तो उससे आपको फ़ायदा होगा। तो आप अगर ऐसे मतलब करते हो कि बैटरी ख़त्म हो चुका है फिर आपको बैटरी चेंज नहीं करवाना है, तो आप किक स्टार्ट से बाइक को स्टार्ट कर सकते हो। तो अभी अगर बात करें, अगर किसी को ये बाइक लेना है और किक स्टार्ट का जो प्रॉब्लम है, मतलब किक स्टार्ट नहीं है वो एक प्रॉब्लम नहीं है, तो किक स्टार्ट अगर नहीं है तो उससे आपको मतलब स्टार्ट करने में प्रॉब्लम नहीं होगा, बैटरी ख़त्म हो जाए। तो मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, यहाँ पे एक सेंसर दिया हुआ है, अगर आपका बैटरी डेड होने वाला है या फिर बैटरी में चार्ज कम हो रहा है तो यहाँ पे एक सेंसर दिया है जिससे आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे एक बैटरी का सेंसर दिया हुआ है। तो आपको मतलब ये मतलब कोई भी टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आप अगर कहीं पे जा रहे हो, आप मतलब जा रहे हो और वहाँ पे बैटरी अचानक से ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि बहुत कुछ दिन पहले से यहाँ पे बैटरी का जो सेंसर है वहाँ पे जो बैटरी का साइन है वहाँ पे मतलब लो बैटरी का साइन ऑलरेडी आ जाएगा। तो आप कुछ दिनों के बाद ही उसको बैटरी को रिप्लेस कर लीजिए तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। वहाँ पे सेंसर दिया हुआ है इसीलिए, क्योंकि अगर किसी मतलब बाइक के अंदर बैटरी का कितना पावर है तो सभी को पता नहीं चलेगा, तो अगर लो हो जाएगा तो उसके लिए सेंसर दिया हुआ है। तो मैं यही कहना चाहूँगा, अगर कोई इस बाइक को लेना चाहता है तो वो मतलब ऐसे ही लोग लेंगे जिसको ये बाइक पसंद आया है, जिसको टी वी एस कंपनी के ऊपर भरोसा है, और ये बाइक मतलब एक मेंटेन्ड बाइक है। तो अगर मतलब बाइक का जो शौकीन है वही लोग इस बाइक को लेंगे, तो इससे क्या होगा, उसको पता रहेगा कि बाइक का बैटरी ख़त्म हो चुका है तो इसको रिप्लेस करवाना है। So in my opinion bike में जो किक स्टार्ट नहीं दिया है इससे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ऐसा मैं नहीं कहूँगा कि आ, कि इस पर आपको मतलब प्रॉब्लम आएगा, किक स्टार्ट नहीं है तो कंपनी को किक स्टार्ट देना चाहिए था, लेकिन हाँ देना तो चाहिए था वो अलग बात है, दिया नहीं है वो भी अलग बात है, लेकिन नहीं दिया है अभी तक तो नहीं देने से क्या प्रॉब्लम आएगा? मैं कहूँगा कि कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप अगर बाइक के तरफ मतलब नज़र रखते हो तो वहाँ पे जो सेंसर आता है उसको अगर नज़र रखते हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। बैटरी को रिप्लेस कर लीजिए, बस ख़त्म, अभी स्टार्ट हो जाएगा। अभी इसका जो स्टार्टर है या फिर मान लीजिए इसका जो सेंसर है वो बहुत ही अच्छे से काम करता है, तो उस पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर इस बाइक को किसी को पसंद है और इसका बाइक का जो लुक है वो देखो ना, कितना अच्छा लुक है, कितना अच्छा फीचर्स है, मतलब वन ट्वेंटी फाइव सीसी में इस बजट में जो बाइक दिया है उसके बारे में देखो तो मुझे जितना लगता है अगर इस पर किक स्टार्ट नहीं दिया गया है तो ये अच्छा ही किया गया है, क्योंकि इसका जो लुक है वो मतलब निखर रहा है। अगर इस पर किक स्टार्ट दे देता है तो इस पर कंप्यूटर वाला फील फिर से आ जाता है और इस पर इसका जो लुक है उसका मतलब बारह बज जाता है। तो मेरा कहना यही है, मुझे कोई दिक्कत नहीं, ये मेरा पर्सनल है। तो अगर किसी का ज़रूरत है किक स्टार्ट का तो उसको तो प्रॉब्लम होगा, तो मैं कहूँगा आप लोग मतलब अगर किसी को प्रॉब्लम है किक स्टार्ट नहीं देने से तो आप किक स्टार्ट वाला बाइक ले लीजिए, एस पी ले लीजिए या फिर साइन ले लीजिए, इसकी तरफ नहीं जाइए तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैं यही कहना चाहता था कि किक स्टार्ट नहीं देने से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और किसी को क्या प्रॉब्लम हो सकता है वो भी बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसा कहीं कहीं रहता है, मतलब किसी लोगों को रहता है कि बैटरी नहीं चेंज करवाना है टाइम से, तो अगर ऐसा करना है तो इस बाइक की तरफ नहीं जाए तो आप अच्छा होगा, क्योंकि ये थोड़ा सा मेंटेनेंस बाइक है, ठीक है, एक स्पोर्टी बाइक की तरह वन ट्वेंटी फाइव सीसी में बनाया गया है, तो इसको थोड़ा सा मेंटेन करना पड़ेगा और आपको थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा, तो ये बाइक अच्छा रहेगा। और जो इसमें इसमें जितना सेंसर्स दिया गया है, सेल्फ स्टार्ट दिया गया है, मोटर्स दिया गया है, वो बहुत ही अच्छा है, तो उसको लेके आपको कोई भी कन्फ्यूज़न होना नहीं चाहिए। तो मैं यही बताना था इस वीडियो में। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Thanks for watching this blog. अगर आपको कुछ पता चला है तो अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you, तब तक के लिए tata, bye bye, good bye.